लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम BRANCH ACCOUNTS के बारे में समझेंगे कि शाखा खाते क्या होते हैं, इनके क्या उद्देश्य हैं, शाखाएँ कितने प्रकार की होती हैं और शाखा खाता खाते बनाने की विधियाँ कितने प्रकार की हैं, इनके बारे में हम आज जानेंगे। तो <clears throat> व्यापारिक संस्थान जो होते हैं, छोटे व्यापारिक संस्थान जो होते हैं, उनके मन में तो ये धारणा आएगी नहीं कि हम हमारे दूसरे शहर में कोई शाखा खोल लें हमारे व्यापार की, किंतु जो बड़े बड़े व्यापारिक संस्थान होते हैं वो अक्सर ऐसा सोचते हैं कि हम मैक्सिमम से मैक्सिमम, अधिकतम से अधिकतम लाभ कमाने की धारणा पर हम ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कैसे कमा सकते हैं। तो इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए उनके मन में एक विचार आता है कि क्यों ना हम दूसरे स्थान पर, दूसरे शहरों में अपनी, अपने व्यापारिक संस्थान की एक शाखा और क्यों ना खोल लें। तो जब व्यापारिक संस्थानों द्वारा दूसरे स्थानों पर अपने व्यापार की एक शाखा खोली जाएगी तो उसके संबंध में फिर मुख्य कार्यालय, मतलब जहाँ पर उसका हेड ऑफिस है, मुख्य कार्यालय द्वारा शाखा के संबंध में जो खाते बनाए जाते हैं और मुख्य कार्यालय शाखाओं के संबंध में जो खाते रखती हैं उनको हम क्या कहेंगे, शाखा खाते कहेंगे। तो शाखा खाते शाखाएं के संबंध में जो लेन देन शाखाओं द्वारा रखे जाते हैं और मुख्य कार्यालय द्वारा रखा जाते रखे जाते हैं, उनको हम क्या कहेंगे, शाखा खाते कहेंगे। अब शाखा खाता रखने के मूल उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य क्या हो सकते हैं? तो मुख्य उद्देश्य एक तो यह है कि यदि हमारी एक से अधिक, यदि व्यापारिक संस्थान की एक से अधिक शाखाएं हैं तो कौन सी शाखा से कितना लाभ हो रहा है, कितनी हानि हो रही है, ये जानने के लिए जो है मुख्य रूप से शाखा खाता, शाखा, शाखा खाते तैयार किए जाते हैं। दूसरा, कर्मचारियों पर नियंत्रण, शाखाओं पर नियंत्रण। तो जब <clears throat> हम ये देखते हैं कि शाखाओं के संबंध में जो शाखाएं जो अपने द्वारा जो लेन देन कर रही हैं उनके जो है जो वो लेन देन कर रही हैं तो कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं हो रही है, तो उस पर जो है शाखाओं पर नियंत्रण रखा जा सकता है। फिर तीसरा ये है कि व्यापार की वास्तविक स्थिति की जानकारी हो जाती है। तो जब भी व्यापारिक संस्थान अपने यहाँ के मुख्य कार्यालय में तो यहाँ के व्यापार से संबंधित लेन देनों और जो भी व्यापारिक गतिविधियाँ होती हैं उनका तो लेखा होता ही होता है, साथ ही शाखाओं के संबंध में भी जो जानकारी रखी जाती है तो इससे व्यापार की वास्तविक स्थिति की जानकारी मुख्य कार्यालय को बार बार होती रहती है। फिर कई बार ये देखा है कि शाखाओं को समय समय पर कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आती हैं, माल के संबंध में, रोकड़ के संबंध में, खर्च के संबंध में, इन कठिनाइयों को दूर करने में भी जो है शाखा खाते एक महत्वपूर्ण उपयोगी साबित होते हैं। फिर जब ये परेशानियाँ आती हैं तो उस दशा में फिर समय पर समय पर सुझाव देने में भी ये जो है सहायक होते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से जब उनको सुझाव मिलेंगे संबंधित शाखाओं के कर्मचारियों को तो उनकी कार्यकुशलता में भी वृद्धि होगी। साथ ही साथ आज के समय में, वर्तमान समय में जो है लेखांकन ज़्यादा से ज़्यादा जो है ये माना जाता है कि यदि जो लेखे रखे गए हैं, यदि उनका अंकेक्षण भी हो जाए चार्टर्ड अकाउंटेंट के माध्यम से तो वो भी उचित होगा। तो जब लेखे रखे जाएंगे तो ऑडिट भी जो है आ, किया जाएगा, जिससे जो है कि शाखाओं पर एक जो विश्वास है, व्यापार व्यापारिक संस्थानों पर जो एक सभी पक्षों के द्वारा एक विश्वास रखा जाता है कि हाँ ये संस्थानें जो है सही रूप से अपना जो है हिसाब किताब रखती हैं, तो उसमें भी जो है गुडविल के साख में जो है वृद्धि होती है। तो ये शाखाओं के उद्देश्य थे। अब हम देखें शाखाओं के प्रकार। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि शाखाएं दो प्रकार की होती हैं आपकी, एक तो घरेलू शाखाएं और दूसरी होती हैं आपकी विदेशी शाखाएं। घरेलू शाखाएं भी जो है दो प्रकार की होंगी आपकी, स्वतंत्र शाखाएं और दूसरी होगी आपकी पहली जो है होगी आपकी आश्रित शाखाएं, दूसरी होगी आपकी स्वतंत्र शाखाएं। तो आश्रित शाखाएं ऐसी शाखाएं जो मुख्य कार्यालय पर आश्रित हैं, अर्थात मुख्य कार्यालय के दिशा निर्देशों के अनुसार ही वो अपना काम करती हैं। मुख्य कार्यालय द्वारा ही उन्हें माल भेजा जाता है और जो भी माल की बिक्री उनके द्वारा होती है वो पूरी की पूरी राशि हम जो है मुख्य कार्यालय को भेज दी जाती है। साथ ही शाखाओं के संबंध में जो खर्चे होते हैं उनके लिए मुख्य कार्यालय द्वारा अलग से रोकड़ भेजी जाती है। तो जब पूर्ण रूप से यदि कोई शाखा मुख्य कार्यालय पर आश्रित है तो हम उनको आश्रित शाखाएं कहेंगे। स्वतंत्र शाखाएं, स्वतंत्र शाखाओं से आशय ऐसी शाखाओं से होता है जो मुख्य कार्यालय पर प्राय आश्रित नहीं होती हैं, ये स्वतंत्र होती हैं कि खुद अपने स्वयं निर्णय लें, खुद स्वयं माल भी खरीद सकती हैं और अन्य कोई व्यापारिक गतिविधियों का संचालन अपने विवेक के आधार पर कर सकती हैं। तो आ, माल जो है मुख्य कार्यालय द्वारा इन्हें भी भेजा जाता है, लेकिन ये स्वतंत्र हैं कि खुद भी माल, स्वयं भी माल क्रय क्रय कर सकती हैं, विक्रय कर सकती हैं और जो और राशि जो खर्चों के संबंध में इन पर भी जो है वो खुद स्वयं निर्णय लेकर के और पूरी पूरी जानकारी समय समय पर मुख्य कार्यालय को भेजते रहते हैं। तो स्वतंत्र शाखाएं जो मुख्य कार्यालय, हम ये कहें कि मुख्य कार्यालय पर जो आश्रित नहीं होती हैं वो स्वतंत्र शाखाएं होती हैं। विदेशी शाखाएं, यदि कोई व्यापारिक संस्थान की शाखा विदेश में है तो हम उसे कहेंगे विदेशी शाखाएं। ये स्वतंत्र शाखाओं जैसा ही कार्य करती हैं प्राय, अर्थात ये भी आश्रित भी हो सकती हैं, स्वतंत्र भी हो सकती हैं, <clears throat> लेकिन प्राय ये विदेशी शाखाएं प्राय स्वतंत्र रूप से अपना कार्य करती हैं, क्योंकि ये विदेश में होती हैं और बार-बार जो है मुख्य कार्यालय पर आश्रित रहना उचित नहीं होता है। अब जो हमारी आश्रित शाखाएं हैं, आश्रित शाखाएं और स्वतंत्र शाखाएं, तो आश्रित शाखाओं में इनके भी जो है आपके प्रकार हैं आश्रित शाखाओं के। तो पहला जो है मुख्य कार्यालय से मुख्य कार्यालय से जो है लागत मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और मुख्य कार्यालय से बीजक मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं। तो ऐसी शाखाएं जो मुख्य कार्यालय से लागत मूल्य पर माल प्राप्त करती हैं, ऐसी शाखाएं भी जो है दो प्रकार की होती हैं। नगद, केवल नगद में बिक्री करने वाली शाखाएं और केवल और नगद और उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। ठीक इसी प्रकार से बीजक मूल्य से बीजक मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और नगद में केवल बिक्री करने वाली शाखाएं और नगद और उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। तो संक्षिप्त में यदि हम देखें तो शाखाओं के जो प्रकार होंगे, शाखाओं के प्रकार दो प्रकार के होंगे आपकी, घरेलू शाखाएं और विदेशी शाखाएं। और विदेशी शाखाएं। ठीक है। अब घरेलू शाखाओं में भी दो प्रकार की होंगी ये आपकी आश्रित शाखाएं, है ना, आश्रित शाखाएं और और स्वतंत्र शाखाएं। आश्रित शाखाएं भी आपकी दो प्रकार की होंगी, केवल लागत मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और बीजक मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं। दूसरी होगी आपकी बीजक मूल्य पर पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं।
ठीक इसी प्रकार से ये भी यहाँ पर भी यही लिख लेंगे, माल प्राप्त करने वाली शाखाएं। तो ये शाखाएं भी आपकी दो प्रकार की होंगी, केवल नगद में बिक्री करने वाली शाखाएं और नगद एवं उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। नगद एवं उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। तो संक्षिप्त में यदि हम देखें तो यही कहेंगे कि शाखाएं जो है दो प्रकार की होंगी, घरेलू शाखाएं और विदेशी शाखाएं। घरेलू शाखाओं में दो प्रकार की होंगी आपकी आश्रित शाखाएं और स्वतंत्र शाखाएं। आश्रित शाखाएं भी दो प्रकार की होंगी आपकी, लागत मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और बीजक मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं। तो इनके भी दो प्रकार और होंगे, केवल नगद में बिक्री करने वाली शाखाएं और नगद और उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। ठीक इसी प्रकार से इधर बीजक मूल्य के नीचे भी दो प्रकार की शाखाएं हो जाएंगी आपकी, कि केवल नगद में बिक्री करने वाली शाखाएं और नगद और उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। तो ये शाखाओं के आपके प्रकार हैं। अब इनके मीनिंग भी इसी से रिलेटेड है। क्या है मीनिंग? कि ऐसी शाखाएं जो मुख्य कार्यालय पर डिपेंड हो वो आश्रित शाखाएं, जो मुख्य कार्यालय पर डिपेंड नहीं है स्वतंत्र शाखाएं कहलाएंगी, है ना। और इनके भी आपके ये दो प्रकार हैं और ये नहीं कि ये जो है आपके मीनिंग है जो उन्हीं से जुड़े हुए हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कि मुख्य कार्यालय जो है अपनी पुस्तकों में शाखाओं के संबंध में जो खाते रखता है वो किस तरीके से रखता है, उसके लिए कितनी विधियां हैं। तो इसके लिए जो है चार विधियां हैं। मुख्य कार्यालय अपने यहाँ शाखाओं के संबंध में जो लेखे रखता है उसके लिए चार विधियां हैं। पहली विधि है आपकी साधारण विधि या देनदार विधि। तो इसमें जो शाखा खाता बनाया जाता है वो एज ए लाभानी के दृष्टिकोण से बनाया जाता है। और शाखा खाता का जब हम लिखते हैं तो ये नाममात्र की कैटेगरी में के अनुसार हम इसको रखते हैं। और यदि इसके क्रेडिट तरफ का योग ज़्यादा होता है, अधिक होता है, तो हम इसको लाभ मानेंगे, और यदि डेबिट साइड का योग ज़्यादा होता है और क्रेडिट का कम होता है तो हम हानि मानते हैं। तो साधारण विधि देनदार, जिसको हम देनदार विधि भी कह सकते हैं, डेटर मेथड भी कह सकते हैं। तो इसमें जो है इस विधि के अंतर्गत जो सा एक शाखा खाता बनाया जाएगा। कौन सी विधि के अंतर्गत? देनदार, देनदार या साधारण विधि, साधारण विधि। इसके अंतर्गत जो है शाखा खाता बनाया जाएगा एक, ठीक है, दूसरा एक हम देनदार खाता भी बना सकते हैं, क्योंकि अभी हमने देखा शाखाओं के प्रकार में कि ऐसी शाखाएं जो नगद और उधार दोनों में बिक्री करती हैं, तो जब उधार बिक्री करेंगी तो ऐसी दशा में कभी-कभी हमको प्रश्न में प्रारंभिक या अंतिम देनदारों की जानकारी नहीं होती है, या कितनी रोकड़ जो है देनदारों से वर्ष के दौरान प्राप्त हुई है इसकी जानकारी नहीं होती है। तो यह जानने के लिए फिर हम एक इसके शाखा खाते के साथ एक देनदार खाता भी, डेटर्स अकाउंट भी बनाते हैं, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। तो अभी जो है यहाँ पर अब जैसे मुख्य कार्यालय की पुस्तकों में जो है देनदार या साधारण विधि से जो शाखा खाता बनाया जाएगा वो यहाँ नाम मात्र की कैटेगरी में कहा जाएगा कि नाम मात्र का खाता है। और जो भी शाखाओं के संबंध में जो लेन देन हुए हैं मुख्य कार्यालय और शाखा के बीच में जो लेन देन है उनको लिखा जाएगा। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर प्रारंभिक शेष लिखा जाता है, तो branch account to balance brought down, और प्रारंभिक जैसे कि ओपनिंग स्टॉक है तो ओपनिंग स्टॉक लिख लेते हैं, ओपनिंग डेटर्स हैं तो ओपनिंग डेटर्स लिख लेंगे, है ना। ओपनिंग कोई भी ब्रांच के पास कोई भी एसेट्स है तो उसको जो है हम यहाँ पर लिख लेंगे। जैसे फर्नीचर भी है तो फर्नीचर के बारे में भी लिख लेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद जितना गुड्स उसको भेजा गया है तो लिखेंगे goods supply to branch account, to branch account, जितना भी शाखा को माल बेचा है भेजा है उसकी जानकारी लिखेंगे। फिर इसके बाद to cash account for expenses के लिए शाखा को के जो खर्चे हैं उनके लिए मुख्य कार्यालय जो है समय समय पर कैश सेंड करता रहता है, तो टू कैश अकाउंट लिखेंगे। फिर इसके बाद इधर जो है by balance BD opening liabilities कोई दी हो तो उसको लिखेंगे शाखा की। इसके बाद यदि शाखा ने गुड्स रिटर्न कर दिया है तो लिखेंगे by goods supply to branch account, ठीक है। इसके बाद शाखा से यदि कोई नगद राशि प्राप्त हुई है मुख्य कार्यालय को तो by cash account or by or bank account लिखेंगे।
बैंक अकाउंट। फिर इसके बाद जो भी क्लोजिंग बैलेंस है शाखा के पास, तो बाय बैलेंस सीडी करके लिखेंगे। क्लोजिंग स्टॉक है तो स्टॉक लिख लेंगे। क्लोजिंग कोई डेटर्स हैं तो उनको लिख लेंगे। अदर कोई एसेट्स के बैलेंस है तो उनको लिख लेंगे। और डिफरेंस अमाउंट को हम क्या कहेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस। तो यहाँ लिखेंगे तो statement of profit and loss account. कौन सा अमाउंट, डिफरेंस अमाउंट। तो यहाँ पर प्रॉफिट होगा तो यहाँ लिखेंगे, है ना, और लॉस होगा तो यहाँ लिखेंगे by statement of profit and loss. Loss होगा तो यहाँ लिखेंगे कौन सा अमाउंट, डिफरेंस अमाउंट। ठीक है, तो इस तरीके से हम BRANCH ACCOUNTS बनाते हैं। तो BRANCH ACCOUNTS मुख्य कार्यालय द्वारा शाखाओं के संबंध में लाभ हानि जानने के उद्देश्य से जो खाते तैयार किए जाते हैं उनको क्या कहेंगे, BRANCH ACCOUNTS कहेंगे। उसके उद्देश्य जैसे पहले मैंने आपको बताया, तो यहाँ से भी आप लिख सकते हैं, to opening, to know opening stock and debtors and furniture and closing stock, debtors, furniture E T C. कितना माल उसको भेजा गया है ब्रांच को, इसकी जानकारी मिल जाती है। खर्चों के लिए कितनी अमाउंट सेंड की है उसको, फिर शाखा से कितना अमाउंट रिसीव्ड हुआ है, फिर शाखा ने कितना माल रिटर्न किया है उसकी जानकारी मिल जाती है। तो कुल ऑल ओवर ये जानने के लिए बनाते हैं कि शाखाएँ और मुख्य कार्यालय के बीच क्या-क्या लेन देन हुए हैं, कौन-कौन से ट्रांजैक्शन हुए हैं, इसकी जानकारी हमको शाखा खाते से मिल जाती है और शाखा से लाभ हो रहा है या हानि, इसकी जानकारी हमको मिल जाती है। ठीक है, तो मैंने आपको ये उद्देश्य हो गए। फिर मैंने आपको बताया शाखाओं के प्रकार, तो शाखाएं दो प्रकार की होती हैं आपकी, आज जो है घरेलू शाखाएं और विदेशी शाखाएं। घरेलू शाखाएं भी दो प्रकार की होंगी आपकी, आश्रित और जो है स्वतंत्र, है ना, डिपेंडेंट ब्रांच और इंडिपेंडेंट ब्रांच। और ये भी दोनों प्रकार की हों, दो प्रकार की होगी कि केवल लागत मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और केवल नगद में बिक्री करने वाली शाखाएं, लागत मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और नगद और उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। ठीक इसी प्रकार से बीजक मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और केवल नगद में बिक्री करने वाली शाखाएं और बीजक मूल्य पर माल प्राप्त करने वाली शाखाएं और नगद और उधार दोनों में बिक्री करने वाली शाखाएं। तो ये शाखाओं के प्रकार हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया। ठीक है, फिर इसके बाद जो है मैंने पहली विधि बताई आपको, देनदार या साधारण विधि, जिसके अंतर्गत शाखा खाता बनाया जाता है और आपका एक देनदार खाता और बनेगा इसमें, जिसमें देनदारों से संबंधित लेन देनों को लिखा जाएगा। Opening balance of debtors and sales कितना क्रेडिट किया है, उनसे देनदार उसे कितना अमाउंट मिला है, इन सब की जानकारी जो हम डेटर्स अकाउंट में लिखेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही कॉफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में हम और भी दूसरी विधियों के बारे में समझेंगे कि शाखाओं के खाते जो है कितनी विधियों से मुख्य कार्यालय के द्वारा तैयार किए जा सकते हैं। आज के लिए इतना ही, ठीक है, और थैंक यू.